हेलो, हाय, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज बात करते हैं कि आपके पर्सन की इंट्यूटिव फीलिंग क्या कहती है आपसे, क्या कहने वाले हैं वो आपसे। आप ये कह सकते हैं कि हम तो डायरेक्ट पूछ लेंगे, आप पूछ के देख लीजिए, बोलते ही तो नहीं है। अगर वो डिवाइन मैस्कुलाइन है तो फिर भी नहीं बोलेंगे, बोलते ही नहीं है, अपनी फीलिंग्स को क्लियरली बताते ही नहीं है, बता ही नहीं पाते हैं, बहुत मुश्किल हो जाती है उनको अपनी फीलिंग्स को बताना। तो देख लेते हैं आपके लिए वो क्या सोचने वाले हैं और इस सिचुएशन में वो क्या फील कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि बहुत पेन है, मुझे भी बहुत दुख है। ओ my God, जब भी Intuitive Reading करती हूँ तो स्वॉर्ड्स ही स्वॉर्ड्स आ जाती हैं, इतना पेन इतना पेन आ जाता है कि समझ ही नहीं आता आपको भी कि इतना पेन मेरे लिए है तो क्यों है। यहाँ पर ये फीलिंग्स आ रही हैं कि आपके पर्सन ये कह रहे हैं कि इतना ज़बरदस्त पेन तो मुझे भी कभी नहीं मिला है, ये तुम क्या कर रही हो, या तुम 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 मुझे खींच रही हो अपनी तरफ, शायद कुछ ऐसा आपके पर्सन सोच रहे हैं। वो मेल भी हो सकते हैं, फीमेल भी हो सकते हैं। तो मैं फीमेल बोल रही हूँ तो मैं ये सोच सकती हूँ कि आपके पर्सन मेल होंगे, तो इस तरह से बोल के मैं बता रही हूँ, ठीक है। बात यहाँ पर यह है कि आपके पर्सन ये कह रहे हैं कि तुम मुझे शायद खींच रही हो जिससे कि मुझे पेन हो रहा है, अदरवाइज़ मैं तो बहुत कॉन्फिडेंट हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है अपने काम से, अपने पैसे से, किसी भी तरह से प्रॉब्लम नहीं है, मैं अपना काम कर रहा हूँ, लेकिन मैं तुम्हें दूर से खड़ा देख रहा हूँ कि तुम काफ़ी दूर जा रही हो, या मुझे ऐसा लगता है मैं तुम्हारी तरफ आ रहा हूँ तो वो रास्ता आगे बढ़ता जा रहा है ट्रेडमिल की तरह, मैं इधर भाग रहा हूँ भाग रहा हूँ, लेकिन मैं वहीं का वहीं खड़ा हूँ। पता नहीं क्यों मैं तुमसे कुछ सही तरीके से ट्रांसफॉर्मेशन नहीं कर पा रहा हूँ, ट्रांसफॉर्मेशन इन द सेंस कि कम्युनिकेशन नहीं कर पा रहा हूँ, ट्रांसफॉर्म होकर एक बदलाव के रूप में तुमसे कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा हूँ। जिस तरह से तुम दुखी पड़ी हो उसी तरह से मैं भी बहुत ज़्यादा पेन फील कर रहा हूँ। जब भी मैं Intuitive Reading करती हूँ स्वॉर्ड्स ही स्वॉर्ड्स हैं। एंड ये देखिए, बात यहाँ पर यही आ रही है कि आपके पर्सन चाह तो रहे हैं कि बहुत कुछ करना पाना आपसे, लेकिन कहना भी चाह रहे हैं लेकिन कह नहीं पा रहे हैं। बहुत ज़बरदस्त स्टकनेस है, बहुत पूरी तरह से फंसे हुए हैं। ये फंसना इस तरह का है कि समझ ना आना। ऐसा कोई पर्सन मुझे अभी तक नहीं दिखाई दिया कि जिनकी वजह से गड़बड़ हो रही हो, आपसे बात करने में गड़बड़ हो रही हो, या आप गलत हों, ऐसा कुछ नहीं नज़र आ रहा। यहाँ पर बस यही हो रहा है कि हाँ मिलना चाह रहे हैं, नहीं हो रहा है, बात करना चाह रहे हैं, नहीं हो पा रही, घर बचाना चाह रहे हैं, वो भी नहीं हो पा रहा है, या घर बसाना चाह रहे हैं, वो भी नहीं हो पा रहा है। तो दोनों साइड से आ, फीलिंग्स इसी तरह की हैं कि आप भी चाह रहे हैं कि वो आ जाएं आपके पास, बात करें, आप भी पेन में हैं और वो भी पेन में है। आपके पर्सन यही सोच रहे हैं कि मुझे लग रहा है कि तुम भी बहुत ज़्यादा पेन में हो और तुम भी इस रिश्ते को बचाना चाहती हो, मैं भी चाहता हूँ लेकिन मैं नहीं बचा पा रहा हूँ, मुझे मुझे तकलीफ़ हो रही है और मैं बता भी नहीं पा रहा हूँ। एंजल्स प्लीज़ बताएं ऐसी क्या सिचुएशन है, क्या तकलीफ़ है डिवाइन मैस्कुलाइन को, ऐसी क्या तकलीफ़ है। सिक्स ऑफ कप्स, बहुत ही ज़बरदस्त सिचुएशन ये है कि कुछ तो ईगो है उनके अंदर, आपके पर्सन के अंदर ज़बरदस्त ईगो है, बात नहीं करते हैं, ठीक से बात नहीं करते हैं। यहाँ भी ईगो का ही साइन दिख रहा है और इसी तरह का दिख रहा है कि आ, यही कहते होंगे जो कहना है, जो जो मैं कहूँगा वही मानो और जो मैं कहता हूँ वो सही कहता हूँ, जो मैं कहूँगा वो पत्थर की लकीर है, अगर तुमने उसे नहीं माना तो फिर क्या ज़रूरत है मेरे पास आने की। बार बार आपसे बात करते हैं और आप सोचते रह जाते हैं कि अभी मुझे ब्लॉक किया था, अब अनब्लॉक कर दिया, अब शायद कुछ बात करने की सोच रहे हैं और फिर बात करते हैं तो फिर मुझ पर ही ब्लेम कर देते हैं। तो ये सिचुएशन इस तरह की आप दोनों को ही ये बना देती है, जगलिंग में कर देती है, येस और no, no and yes, yes and no, no and yes, ये बार बार चलता रहता है आपका। आपके पर्सन फिर सही मायने में चेंज होकर आएंगे कि नहीं? अगर नहीं आएंगे तो फिर क्या करना होगा? एंजल्स प्लीज़ बताएं आपके पर्सन सही मायने में चेंज होकर आएंगे कि नहीं। ओह ओह yes, nine of cups सही मायने में ट्रांसफॉर्म तो ज़रूर होंगे, ट्रांसफॉर्मेशन का कार्ड तो ऑलरेडी है यहाँ पर, यहाँ पर लेकिन nine of swords and ten of swords both side में है और ये ऐसा शो कर रहा है कि एक ज़बरदस्त इंटेंस सिचुएशन बनी हुई है बात ना करने की। आप में भी कहीं ना कहीं ईगो है और आपके पर्सन में भी, बुरा मत मानिएगा, ईगो सब में होता है, तो थोड़ा सा सुन लीजिए। वाकई कहीं ना कहीं आप सोच रहे हैं कि मैं क्यों बात करूं, जो बात करनी है आप करें, बात तो आपने बढ़ानी चाहिए, इस तरह की। तो बोथ साइड से सिचुएशन सेम है और दो, दोनों ही प्यार करते हैं लेकिन दोनों ही झुकने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन यहाँ पर बदलाव ये आएगा शायद कि आप कुछ ना कुछ प्रेयर करेंगे या कुछ ना कुछ हीलिंग करेंगे, जिस वजह से कि ये सिचुएशन आपकी चेंज हो जाएगी। नाइन ऑफ कप्स इसी तरह का दिखा रहे हैं कि वो चेंज होकर आएंगे, बहुत प्यार से पॉजिटिव वे में आएंगे और अपने सारे इमोशंस, अपने थॉट्स, अपने फीलिंग्स, सब कुछ एक एक चीज़ आपको बताएंगे। और थ्री ऑफ पेंटिकल्स भी यही बता रहे हैं कि हो सकता है कि वो सोच रहे हो कि नहीं यार ये तो आगे बढ़ती नहीं है, झुकती ही नहीं है, मैं किसी और को चूज़ कर लूँ, हो सकता है ऐसा सोच रहे हों, क्योंकि ये इस तरह के पर्सन दिखाई दे रहे हैं कि मैं जो कहूँगा वही हो। तो ऐसी सिचुएशन आपके साथ तो बन नहीं रही है क्योंकि आप भी झुकती नहीं हैं, नहीं झुकती हैं क्योंकि आप सच सच का साथ देती हैं। अगर आप सच का साथ देती हैं और सही का साथ देती हैं तो आप झुकेंगी नहीं। जब आप झुकेंगे नहीं तो उनको पसंद नहीं आएगा। पसंद नहीं आ रहा है इसी वजह से तो कभी वो बात करते हैं, कभी नहीं करते हैं, कभी ब्लॉक कर देते हैं, कभी अनब्लॉक कर देते हैं। आप थोड़ी ना रिक्वेस्ट करती हैं कि अनब्लॉक कर दो, अनब्लॉक कर दो, आप नहीं करती हैं रिक्वेस्ट, लेकिन वो फिर से आ जाते हैं, सोशल मीडिया पे आ जाते हैं। फिर आप सोचते हैं कि ये हो क्या रहा है। चलिए देख लेते हैं आपके लिए ब्लेसिंग क्या आती है आप दोनों की फीलिंग के लिए। अब ब्लेसिंग ऑन योर क्रिएटिविटी, आपके लिए यही ब्लेसिंग है कि जो भी आपका क्रिएटिव साइड है ना, उस पर काम करते रहिए। क्रिएटिव साइड का मतलब बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए अलग क्रिएटिव साइड नहीं होते हैं, आजकल सब कुछ सेम है। पायलट गर्ल्स भी बनती हैं, पायलट बॉयज़ भी बनते हैं, और शेफ़ गर्ल्स भी बनती हैं, बॉयज़ भी बनते हैं। नो प्रॉब्लम, किसी भी तरह की समस्या है ही नहीं। और क्रिएटिविटी का मतलब ये है कि आपको जो भी बहुत खूबसूरती से करना पसंद है, जिसमें आपको तकलीफ़ नहीं होती है, जिसमें आपको खुशी मिलती है, जिसमें आपकी सोल को खुशी मिलती है, चाहे वो बच्चों के साथ खेलना हो, कोई क्रिएटिविटी करनी हो, कोई डांस, ड्रामा, एक्शन मूवी बनाना है, छोटी मोटी कुछ प्ले करना है बच्चों के साथ, कुछ बोलना है, या फिर शांति से बैठकर बुक्स लिखना है या पढ़ना है या गाना है या बजाना है या कुछ नया क्रिएट करना है, इसके लिए ब्लेसिंग आपको मिल रही है और गाइडेंस भी मिल रही है कि आप इसी तरह से अपनी क्रिएटिविटी को निखारते रहें, बढ़ाते रहें, क्योंकि इंसान का एक ही कर्तव्य है अपने आप को इन्हेंस करना, आगे बढ़ाना, साथ ही साथ दूसरों को भी आगे बढ़ाना, अपने अपनी प्रकृति में रहना, इस प्रकृति में जुड़े सभी लोगों से। इसीलिए तो इन कार्ड्स में सूरज, चाँद, सितारे, जानवर, पशु पक्षी सभी बने होते हैं, स्टोन्स बने होते हैं, सभी तो बने हुए हैं। इसका मतलब ही यही होता है कि हम एक खुद नेचर हैं, हम हम भी तो एक नेचर हैं। जलाएं तो हवा में मिल जाते हैं, दबाएं तो मिट्टी में मिल जाते हैं। क्या है वो नेचर, क्या है? यही तो है, हवा भी और मिट्टी भी। तो मर के हमने कहाँ जाना है, यहीं इसी धरती आकाश और वायु में मिल जाना है। तो जीते समय इतना क्यों मरने जैसी सिचुएशन पर क्रिएट की जाए अपने लिए, तो ना अपने लिए कुछ ऐसा सिचुएशन क्रिएट करें कि आपकी साँसें ही रुकने को हो जाएं, थम जाएं, और ना ही अब दूसरों के लिए कुछ ऐसा क्रिएट करें। ब्लेसिंग भी आपको यही आ रही है कि आप यूनाइट ज़रूर होंगे। Blessing for unity where once there was division. देखिए यूनिटी वही होगी जहाँ पर डिवीजन होगा। जब दो एक चीज़ के दो टुकड़े हैं ही नहीं तो यूनाइट होने का क्या मतलब है? अगर एक ही चीज़ है तो फिर यूनाइट तो ऑलरेडी आप अपने साथ हैं, तो जहाँ पर दो पीस है तो वहाँ यूनियन होगा ही होगा। अगर आप twin flame है, अदर हाफ सोल आपकी कहीं और है, तो यूनियन का ब्लेसिंग आपको मिल ही रहा है। So wish you all the best. Thank you so much for watching. Have a nice day. Bye bye.